पूर्शियल रेयलिटी शो बिग बॉस सीजन 13 की विनर और पॉपुलर एक्टर सिधार्थ शुकला की निधन ने हर किसी को अंदर से जगजोर कर रख दिया है टीव इंडर्स्ट्री और फिल्म इंडर्स्ट्री के स्थितारी गहरे सदमे में टूबे हुए है जानकारी के लिए आपको बता दें कि 40 वर्शिय सिधार्थ शुकला का हार्ट अटेक की चलती निधन हो गया मुंबई के एक हॉस्पिटल में सिधार्थ शुकला ने अंतिम साजली सिधार्थ शुकला टीव इंडर्स्ट्री का एक जाना माना नाम था सिधार्थ शुकला को काफी अच्छी पहचान मिली टीवी सीरियल बाले का वधु के जरिये और बीतेस्ताल बिग बॉस सीजन 13 का खिताब अपने नाम करने के बाद सिधार्थ शुकला ने हर किसी को अपना दीवाना कर दिया वहीं सिधार्थ शुकला के निधन की खबर ने हर किसी को अंदर से जग जोर कर रख दिया है सिधार्थ शुकला के निधन के बाद उनकी प्यार भरी तस्वीरें और वीडियोज देजी से वाइरल हो रही है वहीं सिधार्थ शुकला के पोस्ट हर किसी की आँखों को नम कर रही है हमारी इस रिपोर्ट में आप देख रहे होंगे सिधार्त शुकला का एक और प्यार भरा पोस्ट इस पोस्ट में सिधार्त शुकला अपनी प्यारी लाडली भतीजी को गोद में लिये हुए नजर आ रहे हैं इस तस्वीर को सिधार्त शुकला ने इंस्टेग्रेम एकाउंट पर शेर किया रक्षा बंधन की खास मौके पर इधार्त शुकला यहां पर अपनी नीस को गोद में लिये हुए बैठे हुए है और कैप्शन में लिखा है say hello to my youngest niece and her happy रक्षा बंधन to all who are celebrating रक्षा बंधन के मौके की ये प्यार भरी तस्वीर स्थाम ने आई है किसे पता था कि सिधार्त शुकला का ये आखरी रक्षा बंधन होगा सिधार्त शुकला यहां पर हस्ते मुस्कराते हुए नसरा रहे हैं और सिधार्त शुकला की इस पोस्ट को देखने के बाद हर किसी की आँखे नम हो रहे हैं हमारे इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहे हैं next 9 news